बाजार में महँगे चावल खरीदने के बाद लोग इंतजार कर रहे हैं धान की नई फसल का। लेकिन धान की नई फसल आने के बाद भी चावल की कीमतों में कमी के आसार नहीं हैं। इसकी वजह इस साल धान की पर्याप्त बुआई नहीं हो पाना है। दरअसल पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल में इस साल सूखे जैसे हालात हैं। इन राज्यों में सूखे की वजह से धान की बुआई नहीं हो पाई है। मतलब अगले साल भी चावल के दाम बढ़ते रहेंगे। अगस्त बीतने को है, लेकिन धान की बुआई पिछले साल जितनी भी नहीं हो पाई है। केंद्रीय कृषि मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक देश में चालू खरीफ मौसम में धान की बुआई जोर पकड़ नहीं रही है। बीते 18 अगस्त तक के आंकड़ों पर नजर डालें तो धान का रकबा सवा आठ फीसदी घट गया है। मंत्रालय के मुताबिक उस दिन तक देश भर में धान की बुआई तीन सौ तैंतालीस लाख सत्तर हजार हेक्टेयर में हुई थी, जो कि पिछले साल तीन सौ चौहत्तर लाख तिरसठ हजार हेक्टेयर के मुकाबले सवा आठ फीसदी कम है। खरीफ फसलों की बुआई जून में ही शुरू हो जाती है। उसी समय दक्षिणी पश्चिमी मानसून का भी आगमन होता है। धान खरीफ फसलों का प्रमुख फसल है। किसान भी इस पर खास जोर देते हैं, क्योंकि प्रमुख धान उत्पादक राज्यों में लोगों का प्रमुख खाद्य पदार्थ चावल ही है। हालाँकि इसका अपवाद हरियाणा और पंजाब है। वहां धान की पैदावार तो खूब होती है, लेकिन वे अधिकतर धान बाजार के लिए उगाते हैं। तब भी यदि भारत के प्रमुख चावल उत्पादक राज्यों पर नजर डालें तो पश्चिमी बंगाल, उत्तर प्रदेश, पंजाब, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, असम और हरियाणा प्रमुख हैं। इस साल देश के सभी राज्यों में बारिश एक जैसी नहीं हुई है। पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल आदि राज्यों में बारिश इतनी कम हुई है कि सूखे जैसे हालात हैं। इसके अलावा उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, तेलंगाना आदि राज्यों में भरपूर बारिश नहीं हुई है। ये राज्य धान उगाने के लिए मशहूर हैं। बिहार के कई जिलों में तो बारिश इतना कम हुआ है कि धान रोपने के लिए तैयार बीचड़ा या मोरी ही जल गया। वहीं भारत से चावल का निर्यात लगातार बढ़ता दिखाई दिया है। स्थिति यह है कि दुनिया में चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश चीन भी हमसे चावल खरीद रहा है। केंद्र सरकार के आंकड़ों के अनुसार भारत ने साल 2021-22 में दुनिया भर के 150 से अधिक देशों को चावल का निर्यात किया। इनमें से छिहत्तर देशों को एक मिलियन डॉलर से अधिक का निर्यात किया गया। साल 2019-20 में 2015 मिलियन डॉलर, डॉलर के गैर बासमती चावल का निर्यात किया था, जो साल 2020-21 में बढ़कर सैंतालीस सौ निन्यानवे मिलियन टन और साल 2021-22 में 6115 मिलियन डॉलर हो गया। वर्ष 2021-22 में 27 फीसद की वृद्धि दर्ज करते हुए गैर बासमती चावल का निर्यात 6115 मिलियन डॉलर रहा। इस साल भी बासमती और गैर बासमती किस्म के चावलों का निर्यात बढ़ता हुआ दिखाई दिया है।
चावल का निर्यात बढ़ते ही घरेलू बाजार में इसकी कीमतें चढ़ गई। बाजार में पिछले तीन महीनों के दौरान चावल की कीमतों में करीब तीस फीसदी का इजाफा हो चुका है। पहले जो बासमती चावल साठ रुपए किलो मिलता था, उसकी कीमत बढ़कर अस्सी रुपए हो चुकी है। तीस रुपए किलो मिलने वाला टुकड़ा बासमती भी चालीस रुपए किलो से कम नहीं। आम आदमी जिस परमल चावल का उपयोग करता है, उसकी कीमत भी तीस रुपए से बढ़कर चालीस से पैंतालीस रुपए किलो हो चुकी है। ऐसे में माना जा रहा है कि अगले साल भी फिलहाल चावल की कीमतें कम होती दिखाई नहीं दे रही। Bureau report, market times TV.